चटे राज्य वित आयो के अध्यक्ष सत्पाल सिंग सत्ती ने जिला परशिद हॉल उना में प्रधानमंत्री आवास योजना शेहरी के तहत 60 परिवारों को 1.11 करोड की आर्थिक साहिता के स्विक्रिती पत्तर परदान किये इस योजना के तहत घर बनाने के लिए 1.85 लाक र लाक रुपे की राहत राशी के चेक परदान किये इस अवसर पर सत्ती ने कहा कि केंदर सरकार ने वर्ष 2022 तक देश के सभी परिवारों को घर देने का लक्ष योजना शेहरी के तहत उना विधान सबक शेतर के शेहरी क्षेतरों में 700 लाभार्थियों का चाहिन किया गया है दधा पिछले चार वर्षों में 400 परिवारों को घर बना कर भी दिये हैं जो कि एक रिकॉर्ड है उन्होंने कहा कि आबादी के हिसाब से उन्ना को सबसे ज़्यादा मकान मिले हैं उन्होंने कहा कि करोना संकट में इस योजना के तहत पूरे उन्ना जिला में 360 घर बनाए ग जोग के अध्यक्ष सरपाल सत्ती ने कहा कि जिलाउना में परतेक परिवार को अपना घर दिलवाने के लिए प्रयास किये जा रहे हैं जिला प्रशाशन को उन्होंने परतेक विदान सबक शेतर में कम से कम दो जगाओं पर ऐसी भूमी चेहनित करने को कहा है जहां पर भू भूमी हिनों को मकान बनाने की जगाद दी जा सके कलौनी बनाने के लिए चीनित भूमी पर परदेश सरकार सडक बिजली वा पानी की सुविधा उपलब्द करवाईगी उन्होंने किसी के पास घर बनाने के लिए भूमी उपलब्द ना हो तो उसे जमीन भी दी जा सकती है पुर्धान मंतरी अवाज जोजना के अंतरगत पुरे देश के अंदर निंदर मोदी जी ने जो लेना लिया था तो ज़र बाइस तक सब को मकान देंगे उसी कड़ी में आज उन्ना शेहर में साथ लोगों को मकान के पैसे अवंडित किये गया है लगवाग सब्सक्राइब मकान बढ़ाने के लिए दिया गया है इसके लिए मैं पुर्धान मंतरी इन्दर मोदी जी का मुख्या मंतरी जार्म ठाकुर जी का और नगर के सबी जितने भी साथी हैं हमारे उन लोगों ने मेहनत की और लोगों के फौ्म भरे है उन सब का मैं धन्यवाद देता हूं और जन लोगों को वेनिफिश्री को जिने स्कीम का लाब मिल ला है उन वेनिफिश्री को भी बहुत बढ़ाई मोदी जी ने नेकों स्किम में ऐसी चलाई है जो गाम और गरीब के लिए चलाई गई है उसी कड़ी में जे शहरों में जो गरीब लोग हैं जिनके पर मकान नहीं हैं उनको मकान बनाने के लिए पैसे दिया गया उन्ना शहर के अंदर हम लोगों ने लगवा कवी तक 400 लोगों से ज्यादर लोगों को मकान के पैसे दिये हैं ऑश 700 लड़वा को चिन्हेत किया गया आने वाली समय में उनसब लोगों को पैसे देंगे ताकि हर वेक्ति अपना मकान बना सके उन्हें बहुत बहुत बढ़ाई, शुक्त हमने